एक्स गरला फ्रेंदा कांख्शा पुरी को लेकर पारस हिचाबड़ा का बड़ा खुलासा छोटे परदे के मशूर विवादिच शो बिग बॉस तेरह में नजर आने के बाद पारस हिचाबड़ा टीवी शो मुझसे शादी करुगे में नजर आ रहे हैं बिग बॉस तेरह में आने के बाद पारस हिचाबड़ा काफी ज्यादा पपुलर हो गए हैं उनको लेकर आए दिन कोई ना कोई खबरे आती रहती है इसके अलावा पारस हिचाबड़ा दिल फेग आशे के और पर जाने जाते हैं जिनका दिल कई लड़कियों पर आ चुका है बिग बॉस के घर में जब पारस हिचाबड़ा थे तो वो अपनी एक गरलत पुरी को लेकर चर्चा में बने हुए थे हाला कि अब बिग बॉस तेरह के घर से आने के बाद पहली बार पारस हिचाबड़ा ने अपनी चुपपी तोड़ी है और इस पर बात की है इसके अलावा उन्होंने अकांगशा पुरी को लेकर बायान भी दिया है पारस छाबड़ा ने एक वेब साइट से बाचीत करते हुए कहा कि उनको नहीं पता कि उनकी गरलफ प्रेन पारस छाबड़ा के पीछे क्या-क्या बोल रही है पारस छाबड़ा ने कहा कि अगर उन्होंने उनके परिवार से कोई वादा किया होता तो वो खुद आकर अपनी बात रखते इसके अलावा उन्होंने बताया कि पारस छाबड़ा ने 506 लोगों ब्लॉक किया है जिसमें उनकी एक्स गरलफ प्रेन दकांग्शा पुरी का नाम भी शामिल है पारस छाबड़ा ने ये भी बताया कि माहिरा शर्मा उनके फोन की स्पीड डायल पर है खिर अगर हम पारस छाबड़ा के काम की बात करें तो उन्होंने बिग बॉस दे रहा के घर में पॉपुलेरिटी हासल करने के बाद मुझ से शादी करुगे में नदर आ रहे हैं जिसमें वो अपने लिए साथी ढून रहे हैं उनका ये शो कलर्स पर प्रसारित किया जा रहा है जिसको लोग पसंद कर रहे हैं इस शो में जसलीन मथारू पहुंची है